दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे Hasan Oud ब्रांड के पांच ऐसे attar जो मुझे काफी पसंद आए और इनका ये नया लॉन्च है। वीडियो बहुत ज्यादा दमदार होने वाला है क्योंकि ये सारे जो अतर्स हैं बहुत अच्छी fragrance क्वालिटी रखते हैं, लॉन्ग लास्टिंग भी है और जब आप इन्हें लगाएंगे तो लोग जरूर पूछेंगे भाई वाह क्या लगाया है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखने लगे हैं Fragstalk. इस चैनल पे हम fragrance से रिलेटेड बातें करते हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा अगर आपको इस तरह के वीडियोस अच्छे लगते हैं, और लाइक भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले इनका जो प्रेजेंटेशन है उससे। तो बहुत अच्छी यहाँ पे आपको पैकेजिंग देखने को मिलती है। आपको ये जो चीज़ें आप बुलवाते हैं ये Golden फॉइल में मिलता है, उस पर ये रिबन मिलती है जिसमें Hasan Oud की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और उसके उसको फिर इस बॉक्स इसके अंदर रखा जाता है, जैसा कि मुझे मिला था। यहाँ भी Hasan Oud की ब्रांडिंग मिलती है और बहुत बढ़िया सा काम किया हुआ है, इम्बोज भी है, यहाँ आपको हाथ में फील भी होता है Hasan Oud. और अंदर जब आप ओपन कर लेते हैं तो आपको कुछ इस तरीके से इनका ग्रीटिंग कार्ड मिलता है, thanks giving मिलता है और ये इनवॉइस भी इसके साथ में मिलता है जिसमें बहुत अच्छी ब्रांडिंग आपको देखने के मिल-, देखने को मिलती है। कुछ इस तरीके से स्लाइडिंग होकर ये ओपन होता है, तो इसे जब आप स्लाइडिंग करते हैं तो ओपन होता है। अंदर बॉटल कुछ इस तरीके से बिठाई होती है और ये जो पेपर दिख रहा है ये बॉटल को अच्छे से फिक्स करने के लिए एक छोटा सा सील लगाया हुआ है ताकि बॉटल जो है खटखट फटफट ना करे। जब ये लग जाता है तो बॉटल आवाज़ नहीं करती है। काफ़ी प्रीमियम पैकेजिंग है इनका। और यहाँ टॉप पे आपको Hasan Oud देखने को मिलता है और जो भी परफ्यूम का नाम है, attar का नाम है, वो आपको यहाँ टॉप पे देखने को मिलता है Golden कलर का। साइड में आपको Golden कलर का Hasan Oud देखने को मिलेगा जो इनका ब्रांडिंग है, ब्रांड का नाम है। अंदर आपको डिपस्टिक मिल जाती है बहुत अच्छी सी ग्लास की। तो यही है इसका प्रेजेंटेशन और प्रेजेंटेशन के मामले में ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, काफी प्रीमियम काम कर रहे हैं। दोस्तों नंबर पांच से नंबर एक की ओर जाएंगे और दो ऐसे चीज हैं, दो ऐसे अतर्स हैं जो मुझे बहुत पसंद आए और मैंने उन्हें काफी बार लगाया है, काफी अच्छे कॉम्प्लीमेंट भी मुझे उनसे मिले हैं। वीडियो में आगे आपको मालूम पड़ेगा, वीडियो में इसलिए एंड तक बने रहना। नंबर दो चीज ली है और दोनों चीज में से आप कोई भी ले सकते हैं। ये है White Oud जो कुछ इस तरीके से दिखता है, बहुत अच्छे से यहाँ पे White Oud लिखा हुआ है और ये है Black Oud. अब जैसे ही नाम से समझ में आ रहा है Black Oud मतलब कि ये थोड़ा सा आपको एक डार्क थीम देगा, एक मेचर थीम देगा और ये है White Oud आपको फ्रेश क्लीन टाइप का एहसास देगा। तो मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ। मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा ये इनका फॉर्मूला Black Oud और White Oud वाला। और जब मैंने इसकी fragrance स्मेल करी, जब लगाया इसे, मैंने इसे इतना लगा चुका हूँ, काफ़ी अच्छा, मुझे ये भी पसंद आया था।
और क्योंकि मुझे क्लीन फ्रेश टाइप की खुशबू पसंद है, ज़्यादा बोल्ड टाइप की fragrance पसंद नहीं है, तो ये बहुत अच्छा मुझे लगा। इसके अंदर आपको वाइट मस्क मिलता है, हल्का सा आपको रोज मिलता है, बहुत माइल्ड सा है, वुडी टोन इसके अंदर आपको मिलती है और सिट्रसी हिंट्स आपको इसके अंदर मिलते हैं। जैसे इसका नाम है Oud, बहुत कम क्वांटिटी में या फिर ना के बराबर इसमें Oud मिलाया हुआ है, लेकिन वुडी, मस्की, हल्का सा रोजी नोन्स आपको देखने को मिलता है सिट्रसीनेस के साथ में, जो मुझे काफ़ी पसंद आया। और ये काफ़ी अच्छा टिकता भी है आपके साथ, आराम से तीन से चार घंटे हर किसी को महसूस होगा, उसके बाद क्लोज टू स्किन हो जाता है। क्लोज पे लगाएंगे तो थोड़ा परफॉर्मेंस आपको ज़्यादा मिल जाएगा। क्लीन और फ्रेश सेंट है तो आप समझ सकते हैं तीन चार घंटे आपको बहुत बढ़िया एहसास ये देगा, लेकिन बहुत अच्छी क्वालिटी है। और इसका वन एम एल जो है वो वन नाइन्टी नाइन के लगभग है। आप वन एम एल के सारे टेस्टर जितने भी fragrance में बताऊंगा, attar बताऊंगा, वन एम एल का टेस्टर Hasan Oud से ले सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। और सिक्स एम एल का लगभग सात सौ निन्यानवे रुपये के लगभग है, तो प्राइस काफ़ी अच्छी है क्योंकि fragrance क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। और ये है Black Oud. अब आपको यहाँ ब्लैक थीम, डार्क थीम देखने को मिलती है। इसके अंदर एम्बर का यूज किया हुआ है, इसके अंदर Oud आपको हल्का सा नजर आता है और कुछ फ्लोरल हिंट्स बिठाए हुए हैं। मुझे कुछ स्पाइसी हिंट्स भी इसके अंदर मिलते हैं, जैसे सेफ्रॉन का हिंट या ऐसा कुछ। और मस्क का इसमें भी यूज हुआ है, वुडी टोन है, तो ये उस तरीके की थीम है। अब मैं आपको बताता हूं, अगर आप तीस साल से अंदर के हैं तो आप इसे जरूर ट्राई कर लीजिएगा, और अगर आप तीस साल से ऊपर के हैं तो आप Black Oud लीजिएगा, काफी अच्छा सूट करेगा। इसका भी प्राइस इसके इतना ही है, सेवन नाइन्टी नाइन में सिक्स एम एल और one M L one ninety nine का मिलेगा। दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, बहुत अच्छी चीज है, चेकआउट कर लीजिएगा। दोस्तों नंबर फोर पे मैंने लिया है हनी रोज, जो कुछ इस तरीके से दिखता है। ऊपर आपको हनी रोज देखने को मिलेगा और वाकई में ये जो चीज है काफी कॉम्प्लेक्स है, समझने वाले ही इसे समझ पाएंगे। बाकी बहुत सारे नोट्स इसके अंदर मिलते हैं देखने को। आ, कुछ इस तरीके से डार्क जूस आपको इसके अंदर देखने को मिलता है, डार्क attar ये है। और जैसा कि इसका कलर दिख रहा है आपको इजीली समझ में आएगा कि इसके अंदर एम्बर है, थोड़ा सा ये स्ट्रॉन्ग टाइप का कैरेक्टर रखता होगा। जैसा कि इसका नाम है सबसे पहले तो हनी और रोज़, हनी और रोज़ का इसमें प्रोमिनेंट नोट है जो आपको देखने को मिल जाता है। उसके अलावा इसके अंदर Oud के हिंट बिठाए हुए हैं, पचूली, मस्क, सैंडलवुड, बहुत सारी चीज़ें हैं, स्पाइसेस भी हैं इसके अंदर, आपको सेफ्रॉन देखने को मिलेगा और भी कुछ इंडियन स्पाइसेस का इसमें यूज़ किया हुआ है। रोज़ का भी बहुत अच्छा सा फील इसके अंदर दिया हुआ है। तो मुझे ये वुडी मीठी खुशबू है, स्वीट लगता है क्योंकि हनी का नोट इसके अंदर है, तो स्वीट, वुडी, थोड़ा सा फ्लोरल टाइप का सेंट है और स्पाइसी हिंट बिठाए हुए हैं। इन सारी चीज़ को मिठास और फ्लोरल को बैलेंस करने के लिए बहुत अच्छे से स्पाइसी हिंट्स इसमें बिठाए हुए हैं। तो बहुत डेफिनेट आइटम है, मतलब डेफिनेटली चेकअप करना चाहिए आपको। ये वन एम एल का इसका भी लगभग वन नाइन्टी नाइन या टू फिफ्टी के लगभग है। वन एम एल आप चेक कर लीजिए सबसे पहले, अगर आपको पसंद आता है तो आप इसका सिक्स एम एल बुला सकते हैं। विंटर के हिसाब से मैं इसे ज़्यादा प्रीफर करता हूँ। अगर ठंडी के टाइम में कुछ ढूंढना है तो हनी और रोज़ का ये कॉम्बिनेशन आपको बहुत सूट करेगा। दोस्तों नंबर थ्री पे मैंने लिया है इनका Mukhallat Shaikh, जो कुछ इस तरीके से दिखता है। mukhallat मतलब कि बहुत सारे ब्लेंड होते हैं, mukhallat अलग अलग टाइप के होते हैं, अलग अलग चीज़ों को मिला के कुछ नया ब्लेंड तैयार किया जाता है, लेकिन इसका नाम है Mukhallat Shaikh. तो आपको ज़रूर वो शेख वाली फील आएगी, वो राजा महाराजा वाली फील आएगी, कुछ उस तरीके की खुशबू आपको मिलती है। सबसे पहले तो मुझे इसमें दूधिया खुशबू मिलती है, तो इसके अंदर सैंडलवुड का नोट बहुत अच्छे से मिलाया हुआ है और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। इसे भी मैंने काफ़ी यूज़ किया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं, मुझे काफ़ी पसंद आया ये चीज़ भी। लेकिन जो सबसे ज़्यादा पसंद है वो आगे आएंगे नंबर टू और नंबर वन पे, जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। तो इसके अंदर आपको मस्क देखने को मिलता है, इसके अंदर यूनिक टच है जो आपको एक लग्जीरियस फील देगा, एक क्लासिक फील देगा। आ, कुछ फ्लोरल हिंट्स इसमें भी आपको देखने को मिलते हैं, कुछ स्पाइसी हिंट्स भी इसमें देखने को मिलते हैं। क्रैक करना बड़ा मुश्किल है क्योंकि ये जो चीज़ है मैंने आपको बताया बहुत कॉम्प्लेक्स है, लेकिन जो चीज़ ओवरऑल निकल के आती है तो आ, हवा में जब घुलती है हर किसी को पसंद आएगी और आप आपको ज़रूर इससे कॉम्प्लीमेंट मिलेंगे। वुडी, मस्की, फ्लोरल, थोड़ा सा Oud का भी इसमें यूज़ हुआ है, लेकिन यूनिक चीज़ है, आपने कभी ऐसा स्मेल नहीं किया होगा वैसी चीज़ है। इसीलिए मैंने इसे नंबर तीन पर रखा है क्योंकि मुझे ये चीज़ काफ़ी यूनिक लगी और काफ़ी देर तक टिकते भी हैं ये जो attar जितने भी मैं बता रहा हूँ। ये जो चीज़ है आराम से पाँच से छः घंटे आपके साथ लाउड बबल क्रिएट करेगा जो हर किसी को महसूस होगा, और क्लोथ क्लोथ्स पे नेक्स्ट डे तक भी आप इसको हल्का हल्का फील कर सकते हैं। तो परफॉर्मेंस में कोई मांदा नहीं है। दोस्तों नंबर टू पे मेरा फेवरेट Sandal Blend जो कुछ इस तरीके से दिखता है, <laughs> काफ़ी अच्छी चीज़ है और इसे भी मैंने काफ़ी बार यूज़ किया है। मैं आपको बताऊंगा एकदम क्लियर कट इसमें खुशबू आपको देखने को मिलती है। सबसे पहले तो ये बॉटल, इसका जो जूस है वो ट्रांसपेरेंट है, तो आपको लगेगा इसके अंदर पानी भरा हुआ है, लेकिन ये पानी नहीं है, ये बहुत खूबसूरत सी चीज़ है। चंदन की बहुत अच्छी खुशबू जो मैं पसंद करता हूँ, एकदम क्लीन वाली खुशबू, जो आपको वो सिट्रसी वाला जो चंदन होता है उसकी खुशबू आपको मिलती है। उसके साथ में रोज़ का कॉम्बिनेशन आपको मिलता है, मस्क का कॉम्बिनेशन मिलता है। ये तीन चीज़ ऐसी है कि आपको कभी भी आप किसी भी जगह जाएंगे और लगाएंगे हर किसी को बहुत पसंद आएगा। बिल्कुल भी आपको सोचना नहीं पड़ेगा इस चीज़ को लगाने में, Sandal Blend को लगाने में। तो सैंडलवुड है, मस्क है, रोज़ है, ये ये कॉम्बिनेशन आपको मिलते हैं। और आपको हल्का सा इसमें एम्बर का हिंट बिठाया हुआ है इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा और पुश देने के लिए, लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए। मस्क है जो भी अच्छा लगता है इसमें लॉन्ग लास्टिंग बनाता है, तो आराम से ये भी चार पाँच घंटे काफ़ी अच्छा फील, एक बबल क्रिएट करता है आपके आसपास। बड़ा ही क्लीन fragrance है, बड़ा ही सेफ fragrance है, तो आप कहीं भी जाके लगा सकते हैं इसे, चाहे आपको ऑफिस वियर करना हो, चाहे आपको किसी पार्टी शादी में जाना हो, कहीं भी जाना हो, बारह ही महीने काफ़ी अच्छे से काम करेगा। यह है Sandal Blend, इसे भी ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। ये तकरीबन सिक्स एम एल आता है एट नाइन्टी नाइन का और one M L one ninety nine के लगभग आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों बात कर लेते हैं नंबर वन की, और नंबर वन पे मैंने लिया है इनका golden oud, जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय करता हूँ जब भी मैं इसे लगाता हूँ। इसमें बड़ा ही खास नोट्स का ब्लेंड किया हुआ है। ये तकरीबन तीन एम एल है, बाकी जो सारे थे वो छः छः एम एल के थे। तो ये वन एम एल आपको टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिलता है और सिक्स एम एल तकरीबन पंद्रह सौ रुपये के लगभग आपको देखने को मिलता है। लेकिन चीज़ वाह भाई वाह, बहुत अच्छी चीज़ बनाई है। आपको इसका जैसे जो नाम है golden oud, तो आपको समझ में आएगा कि इसमें Golden कैरेक्टर भी है। एक आपको बहुत अपलिफ्टिंग वाली फील देगा, काफ़ी अच्छा लगता है। इसके अंदर जो नोट्स मिलते हैं आपको, सबसे पहला तो मीठी खुशबू मिलती है, लेकिन बहुत ओवर पावरिंग नहीं है, ज़्यादा मीठी नहीं है, मीठी खुशबू बैलेंस है। इसके अंदर रोज़ के बहुत अच्छे से नॉन्स दिए हुए हैं। इसमें टर्किश रोज़ का यूज़ किया हुआ है, इसके अंदर दमस्क रोज़ का यूज़ किया हुआ है, तो इंडियन और बाहर के रोज़ गुलाब मिला के इसका यूज़ किया हुआ है। तो इसमें रोज़ काफ़ी प्रोमिनेंट है। इसके अंदर Oud तो है, लेकिन वो स्केंकी या एनिमलिक Oud बिल्कुल नहीं है। इसके अंदर बहुत अच्छा Oud है, आप कभी भी इसे वियर कर सकते हैं, वैसा Oud है, एकदम निकल के नहीं आता है। वो बस इसलिए यूज़ किया हुआ है कि जितनी भी चीज़ें इसमें डाली है उसको अच्छे से बैलेंस कर पाए। और दोस्तों इसके अंदर आपको हनी मिलता है, हल्का सा मुझे लगता है, स्वीटनेस इसके अंदर है, वुडीनेस इसके अंदर है, इसके अंदर कुछ फ्लोरल हिंट्स भी बिठाए हुए हैं। तो ओवरऑल बहुत यूनिक चीज़ है और ऐसा मैंने पहले कभी स्मेल नहीं किया, वैसी चीज़ है। शुरुआत में काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहता है, अगर आप दो ड्रॉप भी इसके लगा के और निकलेंगे तो शुरुआत के तकरीबन आधे से एक घंटा बहुत लाउड क्रिएट करता है बबल, और अगर आपने इसे अच्छे से लगाया है तो दिन भर आपके सामने खुशबू आने वाली है। ऐसा लगेगा कि आपने एक परफ्यूम वियर किया है। नेक्स्ट डे तक भी क्लोथ्स पे इसकी खुशबू मुझे मिलती है। अभी विंटर चल रहा है तो आराम से इसका परफॉर्मेंस मुझे दिन भर मिल जाता है। स्किन और क्लोथ्स पे लगाइए, काफ़ी मस्त काम करेगा, बहुत अच्छे कॉम्प्लीमेंट भी आपको देगा। शुरुआत के पाँच मिनट आप इसको दीजिए, उसके बाद जो ये रंग बिखेरने लगेगा हवा में जब ये घुलेगा तो एक अलग ही अरोमा आपके साथ क्रिएट होगा जो हर किसी को पसंद आएगा। तो ज़रूर इसे भी आप चेकआउट कर लीजिए। पहले आप एक एम एल लीजिए और आपको पसंद आए तो आप सिक्स एम एल या बारह एम एल इसका ले सकते हैं। ये है golden oud. दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने लाइक भी कर दिया होगा। अगर आप सब्सक्राइब का बटन दबा देंगे तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी और इस तरह के वीडियोज़ और मैं लाता रहूँगा। आपके कोई सवाल हो तो मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं और हमारा वेबसाइट भी विजिट कर लीजिएगा Fragstalk डॉट इन, जहाँ पे हम परफ्यूम सेल करते हैं। और साथ में Hasan Oud का वेबसाइट भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए, महकते रहिए। जय हिंद।